तो नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल पांडव मातों में आप लोगों का फिर से स्वागत है और मैं आज आप लोगों के बीच इस वीडियो के माध्यम से ये जानकारी देना चाहूंगा कि हमारे रामगर जीला में पुरे रामगर जीला में पिछले 12 अक्टूबर 2023 को एक स अंचायत के मुख्या सरपांच वाड इलो वते थे उन लोगों को अपने और से प्रेंसित करके इस तरीके से क्या गया था जिस तरीके से माकान नंबर एलोट किया जा रहा है और इसमें रासन कार्ड या फिर पीमावासी इस तरीके से बहुत कुछ लिखा हुआ है तो मैं इस लेटर के माध्यम से इस लेटर के विशय में आप लोगों के यह तमाम जितने भी जारखंडी नौजवान भाई बंदो सभी तमाम लोगों को मैं यह कहना चाहूँगा कि इस तरह की जो यह लेटर आया हुआ था इसको इस विशय पर जो 12 अक्टुबर 2023 को सीविल सर्ज के विडियो को हम लोगों ने लिखित गया पन सौपा था एक नौवंबर को एक नौवंबर को हम लोगों ने लेटर सौपा था और हम लोगों ने यह भी कहा था कि इस विशय पर हम लोग चाहेंगे कि जितने भी यह ग्रामीन छेत रहे रामगड खास करके ग्रामीन एरिया है इसलिए यहाँ पर निसुल्क ब्यवस्ता होना चाहिए यहाँ पैसे खास करके 50 रुप्या ले करके अगर लोगों से काम किया जाता है तो कहीं न कहीं अनुचित है और इसको हम लोग निंदा करते हैं इस विसे पर हम लोगों ने अस्थाने वीडियो हमारे जो है गोला पर है कि सर जब इस तरीके से अगर इस फर डी-सी हमारी जो उपायुक्त रामगर उपायुक्त चंदन कुमार जी के निर्देश के अनुशार में अपना जारी क्या अगर आपके घर में आपके गाउं में अगर आकर के कोई लोग लूट रहे हैं या फिर इस तरीके से हो रहा है तो आप लोग अपना मुख्या या फिर विधायर् किया सरपंज या पारसद के भरोसे में मत रहें चुकि जारखण में बहुत सारा खेल मच रहा है इसलिए मैं चाहूंगा आप तमाम दर्सकों को कि इस विशय पर जहां भी सर्वे नहीं हुआ है तो आप लोग पैसा देने का अपने आप में यह नहीं सोचेगा और सर्वे करने का बहुत सारा उन लोगों ने परलोबन दिया हैं इसलिए फिर से मैं आप तमाम दर्सकों को यही कहना चाहूंगा कि हमारे रामगर जिला के जो उपायप्त स्री चंदन कुमार जो है इस लेटर को जो सिविल सर्जन का जो लेटर है इसको खारिज कर दी है इसलिए बहुत बहुत बताई सुबकामना कि जेभी कैसे इस व बहुत बड़ी खुसी है कि जेभी केसेस का यह जो बात यह जो आवाज जो था कहीने कहीं अधिकारी को लगा और उन्होंने इस पर ब्रेक लगाया है तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सुबकामनाएं जोहार जजारकंड